साबूदाना के पापड़ खाना तो हर किसी को पसंद होता है और इस पापड़ को आप vrat में भी बनाकर खा सकते हैं और बिना vrat के भी खा सकते हैं। तो आज हम साबूदाने के पापड़ की बहुत ही इंटरेस्टिंग recipe शेयर करने वाले हैं, जो कि बनाने में काफ़ी ज़्यादा आसान है। ना तो आपको इसको ओवरनाइट भिगो के रखना होगा, ना तो आपको पीसना होगा। तो बिना पीसे, बिना बहुत ज़्यादा देर तक भिगोए इसे हम बनाएंगे बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से और ये तरीका रियली बहुत ज़्यादा आसान है। तो वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कप साबूदाना लिया है। मेज़रमेंट का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, जिस कप से साबूदाना लें उसी कप से हमें पानी भी लेना होगा। तो ये एक कप साबूदाना लिया है, ये मीडियम साइज़ का साबूदाना है। ये वही साबूदाना है जिसकी खिचड़ी हम vrat में बनाते हैं। तो अब इसको एक बर्तन में शिफ्ट कर लेते हैं और इसमें डालेंगे हम पानी और दो से तीन बार रगड़ कर इसे अच्छे से हमें साफ़ कर लेना होगा ताकि जो इसमें बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है ना एक्स्ट्रा, वो निकल जाए। तो साबूदाना देखिए काफ़ी अच्छे से साफ़ हो चुका है ना। तो अब इसका पानी हम हटा देते हैं और ये लीजिए साबूदाना अच्छे से साफ़ हो चुका है। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो जितना हमने साबूदाना लिया था ना उतना ही इसमें हम पानी डाल रहे हैं, लेकिन ये पानी थोड़ा सा गर्म है। तो अब इस साबूदाने को हम भीगने के लिए रखेंगे केवल दो से तीन घंटे के लिए। बहुत ज़्यादा देर भिगोने की कोई ज़रूरत नहीं है। दो से तीन घंटे हो चुके हैं और ये काफ़ी अच्छे से फूल चुका है क्योंकि हमने इसमें थोड़ा गर्म पानी डाला था। तो देखा आपने कि तीन घंटे में काफ़ी अच्छे से ये फूल चुके हैं। अगर आप गर्म पानी डालेंगे तो ये देखिए ईज़िली ये हाथों पे देखिए काफ़ी अच्छे से मैश हो रहा है ना। तो इसी तरीके का साबूदाना हमें चाहिए होगा। तो अब हम लेंगे एक मोटी तली की कढ़ाई। तो अब इसमें डालेंगे हम पानी। तो एक कप साबूदाने के लिए यहाँ पर हम पाँच कप पानी का इस्तेमाल करेंगे। मेज़रमेंट का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। एक कप साबूदाने के लिए पाँच कप पानी डालिएगा, इतना एकदम परफेक्ट होता है। अगर आपको कम लगेगा पानी तो थोड़ा पानी गर्म करके आप बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इसमें जो साबूदाने को हमने भिगोया वो इसमें डाल देते हैं और अभी हम गैस के फ्लेम को हाई पे करेंगे और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। इसको इसकी बिल्कुल ना करें क्योंकि जो साबूदाना होता है ना वो तली में बहुत ही जल्दी से चिपकने लगता है। तो लगातार चलाना तो आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इसको। तो साबूदाने के पापड़ को बनाना तो काफ़ी ज़्यादा आसान होता है, बहुत ज़्यादा इसमें टाइम भी नहीं लगता है और ये पापड़ तो बहुत ही जल्दी से बन भी जाते हैं। तो ये देखिए अब ये साबूदाना देखिए धीरे धीरे से पकने लगा है। तो जब ये साबूदाना अच्छे से पक जाएगा ना तो ये जो अभी आपको एकदम वाइट दिख रहा है ये थोड़े से ट्रांसपेरेंट नज़र आने लगेंगे जब ये कुक हो जाएंगे। तो, तो बस अभी गैस के फ्लेम को हमने हाई रखा है और अब ये देखिए काफ़ी अच्छा सा इसमें उबाल आ चुका है ना। तो बस इस टाइम पे गैस के फ्लेम को ना हम एकदम लो पे कर देंगे, यानी कि गैस की जो आंच है उसको हम एकदम धीमा कर देंगे और धीमी आंच पर इसको लगातार चलाते हुए हम पका लेंगे। और अभी इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, थोड़ी देर इसको हम और पकने देते हैं। अब इसका जो कलर है वो भी चेंज होने लगा है।
तो देखिए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं इसको चलाते हुए। तो अब इसमें ऐड कर देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और नमक डालने के बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे, क्योंकि अब ये बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है। साबूदाना आप देख सकते हैं पहले कितना ज़्यादा वाइट था ना जब कच्चा था, और अब ये देखिए काफ़ी सारे साबूदाना जो है वो ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं और किनारे से देखिए लेयर भी इसमें निकलने लगी है। तो इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये साबूदाना जो है वो पक चुका है। ये देखिए तो काफ़ी अच्छे से इसमें पपड़ी टाइप जम जाती है ना कढ़ाई में किनारे किनारे। और स्पैचुला पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे और ये दोनों लाइन आपस में मिल नहीं रही है, तो इस तरीके से भी आप चेक कर सकते हैं कि ये कुक हो चुका है। और जब ये कुक हो जाएगा तो थोड़ा सा ये थिक भी हो जाता है। ये देखिए, तो बस इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट है। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इसके बाद इसमें डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। थोड़ा सा तीखापन रहेगा पापड़ में तो काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। और इसमें धनिया की पत्ती डाल देते हैं, जो कि काफ़ी खूबसूरत भी लगता है देखने में और टेस्ट में तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं आता है। अगर आप नहीं खाते हैं ना तो स्किप कर सकते हैं। तो अब इसको हम मिला देते हैं। हमने इसमें जीरे का इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि जीरा क्या होता है ना, थोड़ा सा कलर छोड़ता है तो जो पापड़ होते हैं ना वो आपको काले नज़र आने लगते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा फ़र्क तो आता ही है। तो जीरा हमने स्किप कर दिया है। अगर आप डालना चाहते हैं तो जीरे को भी डाल सकते हैं। अब इसको ना थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने देते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ये ठंडा होगा, उसके बाद हम पापड़ बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर पापड़ बनाने के लिए हमने एक रिंग लिया हुआ है। इससे क्या होता है ना कि जो हम पापड़ बनाते हैं वो एकदम गोल बनते हैं। तो अगर आपके पास इस तरीके का कोई रिंग नहीं है ना तो आप चूड़ी की हेल्प ले सकते हैं। जो चूड़ियाँ होती हैं ना घर में, चूड़ी या कंगन, उससे भी इस तरीके के पापड़ आप बना सकते हैं। उससे क्या होता है, ये पापड़ जो है सारे पापड़ एक ही साइज़ के बनते हैं, बस देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं और तो कोई फ़र्क नहीं आता है। बाकी आप चम्मच की सहायता से भी इसको ईज़िली फैला सकते हैं और ये बहुत ही जल्दी से फैल जाते हैं। और आप देख सकते हैं कि हमारे ये जो पापड़ है ना कितने गोल गोल बने हुए हैं, जो देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो आप इस तरीके से अगर बनाएंगे तो सारे पापड़ एक ही साइज़ के बनेंगे। और इसको ना बहुत ज़्यादा पतला फैलाने की बिल्कुल कोशिश ना करिएगा, क्योंकि साबूदाना क्या होता है ना, जब वो सूखता है तो काफ़ी ज़्यादा पतला हो जाता है और अगर आप बहुत ज़्यादा पतला पापड़ बनाएंगे ना तो सूखने के बाद वो टूटने भी लगता है। तो इसीलिए ये वाली पापड़ को थोड़ा सा आप मोटा रखिए, सूखने के बाद ये थोड़ा पतला हो ही जाता है। तो लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर। और बनाने में देखा ना आपने कि कितना ज़्यादा ये आसान है। अगर आप vrat में साबूदाना खाते हैं तो vrat में भी इस पापड़ को बना सकते हैं। आप इसमें सेंधा नमक का इस्तेमाल करके इसको बना सकते हैं। तो पापड़ की तो हमने बहुत सारी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, आप लोगों ने काफ़ी सारा उसको पसंद भी किया है, उसके लिए आपका thank you so much. तो इस तरीके की और भी recipe हमारे चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो थोड़े से पापड़ हमने छत पे भी फैलाए हुए थे। इस पापड़ को आप पंखे की हवा में सुखाएंगे तो, तो दो से तीन दिन का टाइम लग जाएगा। तो चलिए अब हम पापड़ को सूखने देते हैं, मिलते हैं इसके बाद।
तो ये लीजिए, साबूदाने के पापड़ तो सूख चुके हैं। इसको हमने दो दिन के लिए धूप में सुखाया था और ये काफ़ी अच्छे से सूख चुके हैं और आप देख सकते हैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गए हैं ये, ना तो कहीं से टूटे हैं और साइज़ में भी एकदम परफेक्ट हैं। आप देख सकते हैं ना, लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर और एकदम ट्रांसपेरेंट है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसको बनाकर आप साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। ये पापड़ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और बनाने में भी काफ़ी आसान है। तो चलिए इसको फ्राई करके दिखा देते हैं। और पापड़ की बहुत सारी recipes हमारे चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं। बहुत तरीके के पापड़ हमने अपलोड की हुई है अपने चैनल पर, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आएगा ना तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये देखिए, पापड़ जितने बड़े थे उसके जस्ट डबल ये हो गए हैं फ्राई करने के बाद, जो कि आप देख ही सकते हैं। तो लग रहा ना बहुत ज़्यादा सुंदर और टेस्टी भी। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा।